हर हर महादेव देखें बड़ा बिच्चतर प्रश्ण एक आया हुगा है आस्तोस उपाध्याए है भारद्वाज गोत्री है इन्होंने प्रश्ण किया है कि भगवान शिव विश्णू और ब्रह्मा जी में बड़ा कौन है यदे पर हम जानते हैं कि इन तीनों में अभेद है लेकिन फिर भी हम जानना चाहते हैं क्योंकि शिव तमो गुणी है भगवान विश्णू सतो गुणी है और ब्रह्मा रजो गुणी है तो इस आधार पर आप बतामें इन तीनों में स्रेष्ट जेष्ट कौन है देखिए ये बार तो निश्चित है आप जानी ही रहे कि तीनों में अभेद है इनमें कोई भेद नहीं है स्वयम भगवान ब्रह्माने स्वयम शिवने और स्वयम भगवान विश्णू ने भी ये कहा है कि हम तीनों में कोई भी भेद नहीं है और जो भेद करते हैं वे तत्व को नहीं जान पाए है दक्षत प्रसंग के बाद भगुमान स्वयम श्री हरी ने कहिलास परवत पर समस्त देवताओं के सामने ये उद्धोषना की थी कि अहम ब्रह्माच सलवस्च जगतह कारणं परम आतमेश्वर उपद्रष्टा स्वयम द्रिक विशेशन अहां और त्रयानाम एक भावानाम यो नपश्यत वई भिदां तो इन तीनों में जो एक भाव से रहने वाले हैं इनमें जो यो नपश्यत वै विदा में जो भेद नहीं देखते हैं एक भावान का बच्रण है हम तीनों ब्रह्माविशनुमभ ये समझे wants तीनों में जो भेद नहीं देखते हैं सर व्हूत डा म dau ब्रह्मान्सष शांति मधिगच्य ती वही परमशांती को प्राप्त करता है परमपद को प्रापत करता है मुझे प्राप्त करता अरतात तत्वतह इन तीनों में कोई बेद नहीं है। यहा तो मुझ रूप में पंच देवों में कोई बेद नहीं है। शृत शिव, गणपति, भगवति, दुरगा, और महा विष्णू भगवान और स्री सूरिό नारायन या ब्रह्मदेव, ब्रह्मदेव सुरि नाराणे के स्वरूप हैं, तो इनлек कोई भी अंतर नहीं है, कोई भेद नहीं है, ज्या वेद है, मैंने एक ही हैं, पर na फिर भी लीला धार्न करते हैं, और लीला में तो अब एक जैसे बने रहे हैं, तो फिर अलग-अलग स्वरूप ह अलग-अलग स्वरूप हो, अलग-अलग सुभाव हो, अलग-अलग कारे हो, तभी तो भक्तों के लिए आनदायक होंगे, तो इस द्रिष्टी से यूं कहना कि बगवान शिवत तमोगुनी है और ब्रह्मा रजोगुनी है और विष्णु बगवान सतोगुनी है ऐसा नहीं है यह तो गुण इनोंने धारन कर रखे, स्वया मिलके गुण नहीं है, जैसे कोई क्रोधी होता है, कोई लोभी इत्याद होता है, तो यह तो उव्यक्ती है, या देप उसकी भी आत्मा नित्य सुद्ध बुद्ध है, लेकिन फिर भी यह गुण उसी में अधारत होते हैं, प परे, यह तो संसार को चलाने के लिए, उन्होंने यह गुण धारन कर रखे, कि ब्रह्मा जी ने रजो गुण धारन कर रखा है, श्रिव जी ने तमस गुण धारन कर रखा है, भगवान विष्णु ने सत्व गुण धारन कर रखा है, तो यह धारना किये हुए है, यद्ध ब्रम्मा रजोगुनि है बगवान विष्नु जो है सतोगुनि है नहीं ये तरगुणा्तीत है तीनोगुनों से पढरें और इनको गुणी मानना दोस्रथी है तो यह संसार के अध्य 17 स्रिष्ठी का स्रजन करना तो स्रिष्टी बनानी है, स्रिष्टी का पालन भी करना है, समभार भी करना है, तो स्रिष्टी को बिना रजोगुन के उत्पन करना संभव नहीं है, इसलिए वो रजोगुन को धारण करते हैं, स्रिष्टी करते समय है, पालन बिना सतोगुन के नहीं हो सकता, इसलिए सतोगुन को देख कर लगता है कि किसी को बनाना किसी का पालना करना अच्छा है तो बगवान शिफ को लोग समझ लेते हैं कि यह तो मालने वाले हैं नहीं और सभाई भी जरूरी है वो करना वह आम अमारे कल्यान के लिए यह सब करते हैं क्योंकि मनुश की ऐसी प्रवृति है वो प्रकृति के खिलाप ही जाता है सब तोड़ फोड़ देखिए कितने जो परवत हैं उनको तोड़ दिया नदियों को पाट दिया जो गड़े थे उबर दिये और जो उँचे थे उनको फोड़ दिये विर्प्षाओं का छेदन कर रहा मलमूत्र का इदर उदर कितनी गंदिगी पहला दी कितना क्या कर दी अब जी जिब विपलग कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो यह तो फिर समालना पड़ेगा तो वहां किसी के ऊपर ऐसा नहीं कि इनको छोड़ना है वो साब को अपने अंदर हुलीला समेट लेनी है तो इस स्वरूप को इसलिए तमसब प्रधान माना जाता है उनके कारिक को देखते हुए अन्यता शिब जी तमोगुणी नहीं है यह मानना चाहिए प्रकरिया है इसी रूप में अन्यता वो श्रिष्टी चलेगी ही नहीं तो यह तीनों इनकों के परे होने के पर भी संसार के कल्यानाथ तकुन त्दा रहना है अब इसको देखकरके इनकी किरिया को देखकरके शिव जी को छोटा देखा जा रहा है अब देखिए एक स्रीमत भागवत में यूं आया एक वही तीनों देवों में कौन महान है ये परिशा लेने के लिए भ्रगु महराजी को न्यप्त किया गया तो उसमें वो ब्रमाजी के पास में गए तो वहां व्यवहार किया तो ब्रम भगवान के पास में गए तो उन्होंने तो सम्मान की चाही नहीं कि उन्होंने जाके चरण प्रार कर दिया लेकिन फिर भी उनके चरण बंदन किये और उनसे अक्षमाय आचना की तो ये देख करके लगा कि भगवान विश्नु ही महान है और ब्रमाजी को इसमें छोटा द दरसाया जा रहा है और देखिए कि उत्पत्ति का करम जो श्रीमत भागवत इत्याद में दिया है कि श्रीमन नाराण के नावी से ब्रह्मा तो अब ब्रह्मा जो है विश्नु के बेटा हो गए ना इसमें तो अब ब्रह्मा इसमें चोटे हो गए कि उनके बेटा है और ब्र शिव जी को इसमें चोटा दरसा दिया गया सबसे महान विश्ण भगवान को तुझे कथा यासी दिखाई गई अब देखिए कुछ कथा यासी है अब शिपुरान के आधार पर देखिए कि भगवान शंकर नहीं ब्रह्मा और विश्ण को उत्पन किया और उनसे स्रिष्टी इत्याज करने के लिए का तो वो असमर्त थे तो काग हमारे से लिंग का आप पता लगाईए एक लिंग खरा कर दिया भगवान शंकरन शिवलिंग तो ब्रह्मा जी उपर अंसपर बैट करके गए और नीचे विश्ण भगवान वरा हरूप धारन करके ग मिला उसका कोई भी अंत नहीं मिला तो लोटे आए ब्रह्मा जी ने आकर के जूट बोल दिया कि हम तो उपर से केतकी का पुश्व ले करके आए जब कि वो बीच में से ले करके आए थे वो शिव जी के लिंग का कोई अंत नहीं था आनंत था तो भगवान शंकर समझ गए महान है तुम दौनों में वैसे तो बेर्म जो है शिव जी ने उत्पन किया तो इस कता में देख करके लगता है ब्रह्मा शंकरी इन konnteं ब्रह्मा जी ऐँत तुमने ठीक नहीं बोला तुम्हारे पांच सिरी एख रहता दया उन्हों का जूट बोलने के का नहीं सब्सी करके लगता, भगवान शिव महान है, भगवान गणेश दिनके श्री किष्ण भगवान के कई विभा हुए आपने देखा, गया पोत्तर किसी को नहीं ओर तो, भगवान के आराधना की, तो जाब आराधना की, तो भगवान शंकर प्रकट हुए और ने बरदान दिया बहु पुत्र वान भावा तो बहुत पुत्र हो गए बहु पुत्रवान हो गए भगवान श्री किष्ण तो शिव जी की आरदना की तब न हुए पुत्र भगवान शी राम ने भी शिव जी की आरदना की तो ये इन में कोबर छोट कहत अपराद कोई किसी को ब महान है शिवजी की महिमा हो रही है शिवजी के शुरूप का वर्णन हो रहा है तो शिवजी ही महान है क्योंकि वो तत्वता एक ही है न शिवजी को महान बनाने में भी इन तीनों की महानता है शिवजी को छोटा बनाने में भी इन तीनों के लिए ही छोटा है किसी एक को महान बना रहे तो वो सब तीनों एक ही हैं तो उनमें कोई अंतर नहीं है इस दृष्टी से अगर सामान बुद्धी से आप देखना चाहते हैं फिर भी आपको लगता है तो आपके जो इस्ट देवता है वो आपके दिए महान है और गुणों के आधार पर आप देखना चाहते तो सदोगुण भ्गवान-धारी बिश्णुही महान है इस तरीके से यह बात है इनमें कोई ऐसा नहीं मानना है वह कौन महान या चोटा यह गुण। उनके स्वायमके नहीं है ये गोन धारन किए रहे हैं और गोन किये गए हैं बक्ती की दिश्टी इस यह मानिए कि जिनकी जो उत्पत्ती है ना जैसे यहां कैलास प्रसंग में श्रीमद भागवत में लिखा है कि भगवान शंकर ने खड़े हो कर के ब्रमा जी को प्रनाम किया किस रूप में? जैसे भगवान बामन अपने पिता का शिव को प्रणाम करते हैं, जैसे भगवान शीराम अपने पिता दसरत जी को प्रणाम करते हैं, जैसे बावा नंद को या वसुदेव को भगवान सीकिष्ण प्रणाम करते हैं, तो अब ऐसा नहीं कहा है, वह मुझे यह अब उत्पन हुए ब्रह्मा और शिव कहीं देखेंगे तो शिव जी से उत्पन हुए तो इनको ऐसा नहीं है कि इनके पिता हो गई अब जो शास्वज्य से दस्रजी के भगवान सीराप अरे वह अवतार की पिता है साक्षात बो जगत पिता हो स्वेम ही इसी रूप से यह ब्रह्मा से प्रकट हो जाए तो कोई अब देखिए विष्ण भगवान ब्रह्मा से प्रकट हो रहे हैं पता है आपको अले वही जो बरा भगवान का प्रादुर्वाव कहां से हुआ विष्ण भगवान से ब्रह्मा हुए ब्रह्मा से शिव हुए और शिव जी की किरपा से जो फिर भगवान जो सक्तिवान बने उनकी भगवान शंकर जी नहीं ब्रह्मा विष्नु को प्रकट किया यह भी है और ब्रह्मा जी की नासिका से भड़ा भगवान प्रकट हुए तो यह टो एक उत्पक्ति का माध्यम बनाते हैं कहा कैसे कब किसको प्रकट होना है अन्य था वो सब एक ही है और अगर आपकी दिश्टी लगती है कि हम तो बगवान विश्णु को महान मानेंगे तो मानियेगा पर औरों की निंदा मत करिये ये इसका रहसे है अगर शिवजी को कोई कहा है कि हम तो शिवजी को महान मानते है हमारे शिवजी महान है देखिए वो बश्णु बगवान भी इनकी आराधना करते है हाँ ठीक है तो आप शिवजी को अपना इश्ट मना करके शिवजी की आराधना करिये लेकिन उनको विश्णु भगवान की या ब्रह्माजी की निन्दा मत करिए तो आप आपके लिए ठीक है आप ब्रह्माजी को महान मांगते है ठीक है ब्रह्माजी की आरदना प्राया कई जो है राक्षस बर्ग ब्रह्माजी की आरदना करते है सबने ब्रमाजी से बर्दान पाया है तो ठीक है उनको सबको बर्दान मिला के नहीं मिला लेकिन वो दूसरों की निंदा शिव और बिश्णू की निंदा ना करे तो वे भी महान है इस तरीके से जो जिसमें इस्टता अपनी प्रफलता है उसके लिए वो महान है हर हर महादे